तो आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Railway Ki Pathshala पे। और दोस्तों, Railway Group D भर्ती 2018 वाले कैंडिडेट के लिए बहुत अच्छी न्यूज आ चुकी है। यहां पर दोस्तों एक बोर्ड है जिसने यहां पर DV की थर्ड list जारी कर दी है और उसमें कम नहीं 307 कैंडिडेट हैं जिनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और आपके मेडिकल के लिए यहां पर बुलाया गया है। चलिए दोस्तों देखते हैं पूरा यहां पर जो भी अपडेट है उसको। इससे पहले आपसे निवेदन है कि आप हमारी इस पाठशाला पर नए हैं तो रेलवे भर्ती के बारे में सारे अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी यहाँ पर ऑन कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो यहाँ पर जो खबर आ रही है वो आपके आ रही है पटना बोर्ड से। अब देखिए यहाँ पर पटना बोर्ड ने वेबसाइट पर नोटिस डाला है कि यहाँ पर देखिए अंतरिम रूप से सूचीबद्ध नॉन पीएच वीडियो कैंडिडेट के लिए, यानी कि यहाँ पर जो पहली list निकाली गई थी थर्ड डी list, वो आपके अंतिम list थी और उसी list में आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसकी डेट यहाँ पर घोषित कर दी है, यानी कि इनका DV है और मेडिकल है उसकी डेट यहाँ पर घोषित कर दी है। उसके बारे में अपडेट देने के लिए आपके यहाँ पर जो नोटिस है वेबसाइट पर डाला गया है। अब यहाँ पर देखिए आपको बताया गया है कि जो भी कैंडिडेट है जिनका सिलेक्शन यहाँ पर हुआ है उनके रोल नंबर इस list में नीचे दिए गए हैं, उनका यहाँ पर सत्ताईस बारह दो हज़ार बीस से और आठ एक दो हज़ार इक्कीस तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। लेकिन दो डेट यहाँ पर छोड़ दी गई है, एक तो एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस और एक दो जनवरी दो हज़ार इक्कीस, यानी कि दो डेट है जहां पर हो सकता है कि किसी वजह से आपकी छुट्टी रहेगी, हॉलीडे रहेगी, इस वजह से दो आपके एक तो एक तारीख को, एक दो तारीख को छोड़कर आपके सत्ताईस बारह दो हज़ार बीस से और आठ जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल की प्रोसेस है यहां पर की जाएगी। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि रेलवे में मेडिकल कैसे होता है, मैं खुद का एक्सपीरियंस, आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, मैं आपको पूरा बताऊंगा कि रेलवे मेडिकल कैसे होता है और रेलवे में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे होता है। आगे यहां पर बोला गया कि आपको जो डेट दी गई है उस डेट में आपको एक आपका एडमिट कार्ड है जो वेबसाइट पर डाला जाएगा। ये वेबसाइट है, यहाँ पर वेबसाइट दी गई है R R C E C R dot G O V dot in, इस पर आपको एडमिट कार्ड है अवेलेबल कर दिया जाएगा, आपको एडमिट कार्ड लेके जाना है। आगे यहाँ पर बोला गया है कि एडमिट कार्ड में आपको यहाँ पर आपकी जो डेट है यानी कि किस तारीख को आपको जाना है, समय है और स्थान है, यानी कि एड्रेस है वो भी आपको वहां पर मिल जाएगा कि आप पर को किस तारीख को जाना है, किस स्थान पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, वो आपको एडमिट कार्ड है जब मिलेगा उसमें आपको मिल जाएगा। आगे यहाँ पर बोला गया है कि अगर आपका कोविड पॉजिटिव केस है तो यहाँ पर यहाँ पर आपको बोला गया है कि यदि कोरोना वायरस से संक्रमित संक्रमित होने की आशा होने पर, ठीक है, तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है अगर उसमें आप उपस्थित नहीं पा, हो पाते हो तो यहाँ पर उन्हें दस्तावेज सत्यापन के लिए अलग से एक मौका दिया जाएगा, ठीक है, यानी कि आप अगर कोरोना पॉजिटिव हैं तो आपको बाद में एक मौका दिया जाएगा, आप उसकी टेंशन मत लीजिए। इसकी सूचना आपको रेलवे की वेबसाइट पर आपको बाद में दे दी जाएगी, इसके लिए आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। और यहां पर आपको इसकी सूचना देनी पड़ेगी कि भाई मैं कोविड पॉजिटिव हूं और इनकी मेल आईडी है रेलवे की, यहां पर आपको पहले सूचना देनी पड़ेगी कि भाई मैं कोविड पॉजिटिव हूं और मैं यहां पर DV में शामिल नहीं हो सकता, तो फिर आपको रेलवे है यहां पर ईमेल के माध्यम से दूसरी डेट है यहां पर आपको बताएगी, ठीक है। अब यहां पर आपको बोला गया कि कोरोना वायरस के प्रसार की रोकथाम के लिए अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वो जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आए तो वहाँ पर देखिए एक तो आपको फेस मास्क लगाना है, ठीक है, आपका फेस मास्क है वो लगाना है और आपका सोशल डिस्टेंसिंग है उसको अपनाना है, सैनिटाइजर की व्यवस्था यहाँ पर आपको करनी है, या आपको ध्यान रखना है जब भी आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पर आए तो। आगे यहाँ पर बोला गया कि जो भी बाकी के जो निर्देश है आपको पहले जो 28 दो 2020 में जो यहाँ पर नोटिस डाला गया था सेम वही चीज़ें हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लाने हैं वो आपको पहले बता दिया था। और यहाँ पर एक चीज़ आपको नोट करनी है, यहाँ पर देखिए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ यानी कि पूर्व मध्य रेलवे पटना है, इसका जो यहाँ पर देखिए जो पोलसन कॉम्प्लेक्स दीदा घाट है, यहाँ पर इनका जो जो एड्रेस है उसको चेंज करके आप पांचवी मंजिल सी ब्लॉक मौर्य मौर्य लोक कॉम्प्लेक्स डाक बंगला रोड और आपका पटना, ये यहाँ पर यहाँ पर शिफ्ट कर दिया है। तो आपको ध्यान रखना है कि DV कराने के लिए आपको इस एड्रेस पर जाना है, जो नया एड्रेस है ना इसमें यहाँ पर आपको जाएगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि डेट है आपको बताया जाएगी उस डेट पर आपको प्रेजेंट होना है। रेलवे आपको बताता है कि जो भी व्यक्ति आपको रेलवे में पैसा लेकर जॉब दिलाने का वादा करता है आपको ऐसे लोगों से दूर रहना है। अब यहाँ पर ये जो list है यहाँ पर वापस से डाल दी गई है और यहाँ पर देखिए आपको डेट मेंशन की गई है, ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, ये सीबीटी के रोल नंबर है, ये कैंडिडेट का नाम है और इनकी यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसकी डेट आपके सामने मेंशन कर रखी है, टाइम यहाँ पर रखा गया है, ठीक है। और ऐसे इसी प्रकार से आप जो भी कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर अपना अपना रोल नंबर चेक कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन नंबर चेक कर सकते हो, किस डेट में उनका यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है। अब मैं आपको बताता हूँ DV और मेडिकल रेलवे में कैसे होता है। तो गाइज इसके लिए मैंने पर्टिकुलर दोनों वीडियो बना बना दिए हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे या इधर आई बटन में दोनों वीडियो आपको मिल जाएंगे कि रेलवे में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट की जांच होती है, और जब आपका मेडिकल एग्जाम होता है तो मेडिकल एग्जाम में आपका कौन कौन से टेस्ट होते हैं, क्या क्या सावधानी आपको रखनी है, सब कुछ मैंने क्लियर किया हुआ है। जो भी कैंडिडेट यहाँ पर सिलेक्शन हुए हैं उनकी उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई। और जो भी नए स्टूडेंट हैं वो तैयारी कर रहे हैं, वो यहाँ पर अपनी एग्जाम की तैयारी है उसको अच्छे से अच्छे करते रहिए और अपनी जो एग्जाम है 28 से शुरू हो रही है, तो ऐसे में आपको बिल्कुल धैर्य रखना है, ठीक है। चलिए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।